Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। कैसे हैं आप लोग? हालांकि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बट, uh, ठीक है। एक पेपर है जो मुझे मिला है, मेरे एक स्टूडेंट ने मुझे शेयर किया है। ये, uh, सहारनपुर यूनिवर्सिटी का home science PhD entrance exam है, उसका पेपर है मेरे पास, ठीक है। उन्होंने मुझे अभी कल ही इसे शेयर किया है। बहुत सिंपल, बहुत अच्छा, बहुत इजी पेपर है जो Home Science का पोर्शन है। एक तो इसमें रिसर्च का पोर्शन आता है, तो रिसर्च वाला पोर्शन तो मैं नहीं सॉल्व करवा रही, मैं आपको Home Science का पेपर सॉल्व करवा देती हूँ student. And it is very very important and very helpful paper. आप लोग इसको ज़रूर सॉल्व करिए, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा भी लगेगा और बहुत अच्छे से सॉल्व भी हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर 51। स्टार्ट करिए सब लोग फटाफट से मेरे साथ लाइव चैट में कनेक्ट कर लीजिए, मुझे ज्वाइन कर लीजिए, क्लास को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। स्टार्ट कर लेते हैं। आईक्यू क्या होता है एवरेज चाइल्ड का, मतलब सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो obviously option number D is correct, 90 to 110 जो है वो आपके सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि है। भाई उससे नीचे तो फिर आपके उनमें बच्चों में कुछ ना कुछ मेंटल रिटार्डेडनेस होगी, और आपके जो 130 से ऊपर है ये तो बहुत ही हाईली आईक्यू जिन बच्चों का होता है उनका होता है। Now the second question is, इस प्रक्रिया में उत्तरों को अंक या प्रतीक दिए जाते हैं, मतलब सिंबल से आप रिप्रेजेंट करते हैं जब अपना उत्तर, तो आप उसे क्या बोलेंगे? Classification, coding, editing, all of the above. Answer करिए। इस प्रक्रिया में आप जो अपना आंसर है आपने कोड से दे दिया, तो ऑब्वियसली इट्स अ कोडिंग है ना, वी ऑप्शन हो जाएगा। आपने कोई सिंबल का यूज़ कर लिया है, नंबर्स का यूज़ कर लिया है, तो कोडिंग में ही ऐसा किया जाता है, ठीक है। Now the third question is question number 53 है, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया? I hope आप सबको विजिबल है क्वेश्चन, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में देख लीजिए। क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी किसकी है? तो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी जो है यहाँ पर ये गलत मेरे को लगता है शायद किया है उन्होंने, ये आपकी इवान पावलव की है, ठीक है। इवान पावलव की आपकी क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है, जो उन्होंने वो कुत्ते वाली जो थ्योरी उनकी बहुत फेमस है, जिसके लिए उनको नोबेल वगैरह भी मिला है, वो इवान पावलव है। क्लासिकल शास्त्रीय अनुबंधन बोलते हैं, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी। तो मैंने इंग्लिश से इसको आंसर करती हूँ मैं, इवान पावलव, ठीक है। नाउ द 54 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। 1 ग्राम फैट प्रोवाइड्स, 1 ग्राम वसा क्या करती है भाई बताइए, आंसर करिए सारे बच्चे। Amazing question paper and very easy, मैंने तो इसको 5 मिनट में सॉल्व कर लिया और मैंने कहा आप लोगों को भी करा देती हूँ, जल्दी जल्दी से कर लीजिए। Yes, option number A 9 calories देता है।
Now the next question is <clears throat> question number 55, community development programme was started in India in the year. कब हुए भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम? तो आप सभी को पता है भारत में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात करें, सीडीपी की अगर हम बात करते हैं 1952, 2 अक्टूबर 1952, उन्नीस सौ बावन, बावन ही बोलेंगे ना इसे हिंदी में। Now the next is who introduce noise as an element in the model of communication process. संचार के मॉडल में किसने शोर को बताया, नॉइज को किसने बताया? तो इसका आंसर जो है स्टूडेंट्स वो शैनन एंड वीवर मॉडल में है, है ना। यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो सी होगा, क्योंकि शैनन वीवर मॉडल में आपके नॉइज है। मैंने इसको देखा भी है, अभी मैं इसका इमेज एक टेलीग्राम पर भी आपको शेयर कर दूँगी, ठीक है। बाकी आप लोग भी बताना, शैनन एंड वीवर वाला जो मॉडल है कम्युनिकेशन का, उसमें उन्होंने नॉइज की बात करी है, ओके, वीवर ने। Now the next question is question number 57, प्राचीन समय में ब्रोकेड वस्त्रों को कहा जाता था। ब्रोकेड को क्या कहा जाता था? देखिए ये हमारे मतलब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आंसर की दे रही हूँ, बाकी तो जो ऑफिशियल आएगा वो आप लोग ऑफिशियल देख लेना, जिन्होंने अगर ये एग्जाम दिया है तो ठीक है। तो ये मत परेशान हो जाना कि मैम हम तो ये लगाया है आप ये बता रहे हो। मैं इसीलिए एग्जाम्स को सॉल्व कराना नहीं चाहती हूँ, लेकिन बच्चे इतना रिक्वेस्ट करते हैं मैम डी ट्रिपल एस भी करवा दो, फलाना करा दो, ढिकाना करा दो, तो फिर लगता है चलो करा देते हैं। लेकिन कुछ बच्चे बहुत ऑब्जेक्ट करने लगते हैं और मतलब ना ऑब्जेक्शंस करने लगते हैं, इसका ये होना चाहिए उसका वो होना चाहिए। लाइक जैसे अभी आ, वो डेप्थ वाले में कर दिया था, मुझे पढ़ना पड़ गया उतना और पढ़ाना पड़ गया, चलो कोई बात नहीं है, उससे मेरी नॉलेज इंक्रीज होती है। देखो यहाँ पर जो है प्राचीन समय में ब्रोकेड, मैंने देखा तो मेरी बुक में आवे रवा भी बोलते हैं ब्रोकेड को और किम खाब भी बोलते हैं, लेकिन शबनम जो है ना, शबनम स्पेशली आपके मलमल के लिए यूज़ किया जाता है, ढाका के मलमल के लिए। शबनम इसको नहीं बोलते, ब्रोकेड को नहीं बोलते। लेकिन दो ऑप्शंस हैं तो यहाँ पर उपरोक्त सभी भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर वैसे देखा जाए तो आवे रवा शब उसको ढाका के मलमल को भी बोलते हैं, आवा आवे रवा ढाका के मलमल को भी बोलते हैं, शबनम बोलते हैं, बफ्ते हवा बोलते हैं। जबकि आपकी जो ब्रोकेड है इसको बफ्त तथा पाटथान बोलते हैं और किम खाब बोलते हैं। मुझे इसका उत्तर जो लगता है वो बी लगता है, ठीक है, बी किम खाब। प्राचीन समय में ब्रोकेड को सपने के समान सुंदर जिसको शायद बोलते हैं, किम खाब को, है ना, सपने के समान सुंदर। लेट मी चेक, किम खाब इट्स अ, हाँ जी, इसका शाब्दिक अर्थ है स्वप्न के समान सुंदर, ड्रीम लाइक ब्यूटी। मुझे ऐसा लगता है कि इसका आंसर बी होना चाहिए, डी नहीं होना चाहिए, क्योंकि शबनम जो है वो ब्रोकेट का नाम नहीं है, वो ढाका की मलमल का नाम है। बस मैं इस बेस पर इसका आंसर बी कर रही हूँ, हो सकता है भाई एग्जामिनर डी आंसर मान ले, ठीक है, बाकी आप लोग भी बताना। Now the next is chikankari कहाँ का प्रसिद्ध काम है? जल्दी जल्दी बताइए भाई, हमारे प्रदेश की बात हो रही है, हमारे उत्तर प्रदेश लखनऊ की बात हो रही है, ठीक है। Now the next question is सुंदरता उत्पन्न करने के लिए रेखाओं, आकृतियों और रंगों की एक क्रमबद्ध व्यवस्था को आप क्या बोलेंगे? ऑर्डरली अरेंजमेंट है, लाइंस, फॉर्म्स एंड कलर से आप डिजाइन बनाते हैं, है ना। क्या बनाते हैं आप? डिजाइन या प्रपोर्शन बोलेंगे। ऑर्डरली अरेंजमेंट है line, form of colour, creating beauty. मेरे ख्याल से इसमें डिज़ाइन ही आना चाहिए आंसर। एक बार आप लोग भी चेक करना, इट्स अ डिज़ाइन। भाई आपने रंग, आकृति और रंगों को, रेखाओं को, आकृति को, रंगों को आपने व्यवस्थित करके एक डिज़ाइन, एक नमूना बना दिया है, ठीक है। एक बार इसको आप फिर भी चेक कर लेना, लेकिन डिज़ाइन ही आंसर होना चाहिए इसका। एक minute, give me a second, where is my book. चलो देख लेंगे, वैसे डिज़ाइन ही आंसर होना चाहिए, डिज़ाइन की डेफिनेशन दी होगी ना। सही है, डिज़ाइन ही है। रेखा, आकार, आकृति, रिक्त स्थान, रंग, बनावट को व्यवस्थित सुंदर कलात्मक रूप प्रदान करना ही डिज़ाइन कहलाता है। Option number B is correct. Now the sixty is viscose rayon है। क्या है viscose rayon? Viscose rayon is a regenerated cellulosic fibre, पुनर्निर्मित सेलुलोजिक रेशा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 61, which fibre is obtained from the process of retting. Retting की प्रोसेस किसमें की जाती है? गलाने की प्रक्रिया, सूती, लिनन, रेशमी ऊन। रेटिंग की प्रोसेस आपके लिनन में की जाती है, ठीक है। Option number B is correct. Now the 62, these line suggest repose और रेस्ट, आराम दर्शा रही हैं। बताइए, ये रेखाएँ स्थिरता और विश्राम का एहसास देती हैं। ये हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं, नॉट डायगोनल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल क्षैतिज रेखा मतलब आप लेटे हैं, लेट रहे हैं आप, आप क्षैतिज तो रेखा में हो जाते हैं जब आप लेटते हैं, तो यही तो, तभी तो आपको रेस्ट मिलता है, विश्राम मिलता है। तो विश्राम का एहसास क्षैतिज रेखाएँ कराती हैं। क्षैतिज मतलब लेटी रेखा, horizontal lines. Okay, now the next is maltose क्या है? एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसको अभी तक मैंने पढ़ाया ना हो, जिसकी बात ना करी हो। मोनो डाई अमाइनो क्या है? इट्स अ डाइसेकेराइड। क्या है? Disaccharide. In silk sericin is removed by the process. Silk में से जो सेरिसिन नामक गोंद होता है उसको हटाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? Decortication, delustering, degumming, none of the above. Degumming क्या कहलाती है? Degumming, option number C. Now the next is who gave the theory of cognitive development. Cognitive development की बात कौन करते हैं? संज्ञानात्मक विकास की बात कौन करते हैं आपके? Alfred Binet, Robin Cook, Jean पियाजे, विलियम स्टर्न, जीन पियाजे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। What is the meaning of work simplification? Work simplification का अर्थ बताइए। सभी बच्चों को विजिबल है ना? इससे ज़्यादा मैं इसको अच्छे से नहीं कर पाई, मतलब उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से बेचारी पीडीएफ नहीं बना के दे पाए, लेकिन काफ़ी हद तक उन्होंने मुझे बना के दिया। ब्राइटनेस मैं इतनी ही ला पाई इसमें।
वर्क सिंप्लीफिकेशन का मतलब है सभी हो जाएगा भाई। कार्य करने की आदतों में परिवर्तन लाओ, वर्क स्किल्स को डेवलप करो, use of labour saving devices, जो आपके श्रम की बचत करने वाले उपकरण हैं उनका यूज करके आप क्या कर सकते हैं, कार्य सरलीकरण कर सकते हैं, उपरोक्त सभी। Now the next question is autism is characterized, characterized by impairment in which of the following area? बताइए। स्वलीनता ऑटिज्म निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में कमी के द्वारा होता है? Communication, social interaction, pattern of behaviour या उपरोक्त सभी। <clears throat> ऑटिज्म यहाँ पर भी उपरोक्त सभी होना चाहिए। इसको मैं एक बार फिर से चेक करूंगी, ठीक है, ये मैं शायद चेक नहीं कर पाई, लेकिन ठीक है, उपरोक्त सभी होना चाहिए भाई। सामाजिक संपर्क है, पैटर्न ऑफ व्यवहार का पैटर्न है, कम्युनिकेशन है, और ऑल ऑफ द अबव होना चाहिए। Now the next is speech disorders हैं, बताइए कौन कौन से? Stammering, stuttering, articulatory disorder, all of the above. तुतलाना, हकलाना, अभिव्यक्ति विकार सभी आपके स्पीच डिसऑर्डर हैं, ठीक है। Tyrion purple colour is an example of, कहाँ से मिलता है टायरन पर्पल कलर, बताइए कहाँ पढ़ा है आप लोगों ने? डाइंग एंड प्रिंटिंग में पढ़ा है। टायरन पर्पल कलर के बारे में डाइंग में पढ़ा है कि हमें ये प्राणी जगत से प्राप्त होती है टायरन पर्पल कलर। कहाँ से प्राप्त होता है टायरन पर्पल कलर हमें, जल्दी जल्दी बताइए। मछली से। कहाँ पाई जाती है मछली? वो भूमध्य सागर में पाई जाती हैं और उससे जो है कलर, उनको मार के जो कलर प्राप्त होता है उसको टायरन पर्पल कलर बोलते हैं। तो ये प्राणी डाइज हैं, ठीक है, वेजिटेबल नहीं है, मिनरल नहीं है, एनिमल डाइज है। Marasmus occurs due to, marasmus किसकी कमी से होता है? क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर करेंगे सब। मैरास्मस जो है प्रोटीन और ऊर्जा की कमी से होता है। पैम है, पैम, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन, ठीक है। Now the 71 number, Kohler gave the theory of, Kohler, Koffka, Kohler, Wertheimer, ये सब आपके। कोहलर ने कौन सा सिद्धांत दिया था? इनसाइट लर्निंग, इनसाइट थ्योरी, सूझ का सिद्धांत जिसे बोलते थे, जिसमें उनके पास वो वनमानुष था, है ना, उसके ऊपर उन्होंने जो प्रयोग किया था। तो आहा theory, insight theory, theory of insight learning, अंतर्दृष्टि, सूझ का सिद्धांत। नाउ द नेक्स्ट इज, बताइए, paper cutting, pasting, threading, beads help in the, paper को काटना, चिपकाना, धागे में मोती को पिरोना, ये कैसे आपके स्किल्स हैं? ग्रॉस है, लैंग्वेज है, डेवलपमेंट ऑफ फाइनर मसल्स है, ऑल ऑफ द अबव है। मेरे हिसाब से ये सूक्ष्म मांसपेशियों का विकास है, ठीक है, ये फाइन मोटर स्किल्स का काम है। धागे में मोती पिरोना, पेपर कटिंग करना, उसको पेस्ट करना, है ना, कितना भी हो सकता है महीन पेपर हम काट रहे हो, ये फाइन मोटर स्किल्स का एग्जाम्पल है।
विटामिन डी थ्री का नाम बताइए क्या है? Ergocalciferol, cholecalciferol, tocopherol, phylloquinone. Vitamin D three का नाम बताइए स्टूडेंट। <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट है, विटामिन्स को मैंने इतनी बार कराया है और हमेशा इस क्वेश्चन को मैं बताती हूँ। विटामिन दो फॉर्म में पाया जाता है डी, कोली कैल्सिफेरॉल एंड अर्गो कैल्सिफेरॉल, ठीक है। विटामिन आपके जो डी थ्री होता है वो कोली कैल्सिफेरॉल होता है, जबकि विटामिन डी टू जो होता है आपके वो आपके अर्गो कैल्सिफेरॉल होता है, ठीक है। तो विटामिन डी थ्री कोली कैल्सिफेरॉल है, बिल्कुल ठीक है ये। डी, डी टू जो होता है वो अर्गो कैल्सिफेरॉल होता है, डी टू अर्गो कैल्सिफेरॉल होता है। Tocopherol is vitamin E and the phylloquinone is vitamin K, vitamin K phylloquinone, ठीक है। Tocopherol is vitamin E. Silk cultivation has its origin in, silk की खेती जो है कहाँ किस देश में हुई? रेशम की उत्पत्ति सब जानते हैं, रेशम की उत्पत्ति हमारे चीन से हुई है। ये सी लिंगची जो भी थी वो आपके रानी वहाँ से हुई है, चीन से। फादर ऑफ नेचुरलिज्म बताइए कौन है? प्रकृतिवाद के जनक कौन है? कौन है प्रकृतिवाद के जनक? रूसो, बिल्कुल ठीक आंसर है ये, रूसो आपके प्रकृतिवाद के जनक हैं। Now the next is, it is also known as a land of linen. Linen की भूमि क्या है? लिनन की भूमि क्या है? इजिप्ट, मिस्र आपके लिनन की भूमि है। Option number A is correct. Next देखिए, जल्दी जल्दी सब आंसर करना, ठीक है। The period from conception to two weeks is known as, बताइए गर्भाधान से लेकर दो सप्ताह तक का समय क्या कहलाता है? भ्रूणावस्था, गर्भस्थ शिशु की अवस्था, डिंबावस्था या कोई नहीं? कितनी बार इन सब चीज़ों की हम बात कर चुके हैं, मैंने तो कितनी बार ये क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं। Germinal period zero to two week is known as period of zygote, या इसको आप जर्मिनल पीरियड भी बोलते हैं। Two to eight weeks is known as period of embryo, जिसे आप भ्रूणावस्था भी बोलते हैं। And eight to birth period of fetus, गर्भस्थ शिशु की अवस्था, एट टू बर्थ, ठीक है। और ये तीनों पीरियड कौन से हैं? ये तीनों पीरियड आपके प्रेगनेंसी पीरियड है। प्रेगनेंसी आपके इन तीन पीरियड्स में डिवाइडेड है, गर्भावस्था को इन तीन पीरियड में डिवाइड किया गया है। When the infant cheek is stroked on side of the mouth is touched, the reflex that occurs in, जब आप शिशु के गालों को, मुंह के कोने को छू के सहलाते हैं तो कौन सा रिफ्लेक्स होता है? सारे रिफ्लेक्सेस पढ़ा चुकी हूँ मैं बाल विकास की मैराथन्स देख लेना, चार पांच पढ़ी है। अपगार स्कोर, आपके ये रिफ्लेक्सेस, रूटिंग, मोरोस्टार्टल और आपके ग्रास्पिंग, सारे सब कुछ पढ़ाया हुआ है। ऐसा नहीं है कुछ भी जो नहीं पढ़ाया हुआ है। ये रूटिंग रिफ्लेक्स है, बिल्कुल रूटिंग रिफ्लेक्स है आपके। जब कि शिशु के गाल को आप छूते हैं तो वो अपना मुंह घुमाता है, वो रूटिंग रिफ्लेक्स है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, which of the following is a non essential amino acids. हमारी ट्रिक हमें याद है, वीआईपी हॉल में टीटी है, हम तो यहाँ लिख लेंगे और फिर सब रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो वी से वैलिन भी नहीं है, हॉल से हिस्टिडीन भी नहीं है, लाइसिन भी नहीं है, क्योंकि हमसे नॉन एसेंशियल पूछा है, तो प्रोलिन आंसर हो जाएगा। Very good. Now the next is which of the following is not a measure of central tendency. केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है इनमें से क्या? ये आंसर मेरी स्टूडेंट गलत लगाए हैं, इसका आंसर होगा स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन, माध्य बहुलक माध्यिका, ये तो सब सेंट्रल टेंडेंसी की माप है, बट, बट स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं है, ठीक है। <clears throat> Now the next question is, सूक्ष्मदर्शी परीक्षण में कौन सा तंतु बल खाए फीते के समान दिखाई देता है? जल्दी आंसर करिए, जल्दी जल्दी, क्विक क्विक, तेजी से आंसर करो स्टूडेंट्स। बल खाए फीते के समान कॉटन दिखाई देता है, सिल्क नहीं दिखाई देता है, कपास। Now the next is objective of home management, गृह व्यवस्था के उद्देश्य बताइए। परिवार की मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति, रहन सहन का स्तर ऊंचा उठाएं, परिवार के उद्देश्यों की प्राप्ति करें, सभी। तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर करिए जल्दी से स्टूडेंट्स, मैं आप लोग को टाइम दे रही हूँ, फिर कहोगे मैम अपने में ये सॉल्व करे जा रही हैं, है ना, उपरोक्त सभी। Now the next is the process of make milk bacteria free is known as. दूध को कीटाणु रहित करने की क्रिया क्या कहलाती है? Homogenization, fermentation, pasteurization, none of the above. It's पाश्चरीकरण, pasteurization is done only on milk, ठीक है, दूध के ऊपर किया जाता है। मतलब ऐसा नहीं केवल दूध के ऊपर किया जाता है, बियर वगैरह के लिए भी किया जाता है, लेकिन स्पेशली जो फेमस है वो दूध के लिए है। लिनन का तंतु पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है बताइए? लिनन का तंतु रूट से, सीड से, फ्लावर से, स्टेम से। लिनन कहाँ से मिलता है? लिनन तने से प्राप्त होता है, है ना, तना, तना, तना जिसे क्या बोलते हैं आप, बास्ट भी बोलते हैं। <clears throat> Now the next question is question number 85, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित तंतु है? मैन मेड फाइबर बताइए। एस्बेस्टस, रेयॉन, सिल्क या वूल? मानव निर्मित तंतु। ऐसा पेपर इतना शानदार लग रहा है, ऐसे ही टीजीटी में एकदम आना चाहिए, पीजीटी में आना चाहिए, सब में ऐसे ही आना चाहिए, डी ट्रिपल एस बी में ऐसे ही आना चाहिए, है ना। मानव निर्मित तंतु कौन सा है? रेयॉन है। चलिए बैलेंस बताइए। स्ट्रक्चरल डेकोरेटिव होता है, फॉर्मल इनफॉर्मल होता है, कन्वेंशनल फ्लेक्सिबल होता है, इंट्रिंसिक इंस्ट्रूमेंटल होता है। बैलेंस आपके ये होम मैनेजमेंट का प्रिंसिपल है, बैलेंस आर्ट का प्रिंसिपल है, कला का सिद्धांत है, संतुलन औपचारिक और अनौपचारिक, बिल्कुल ठीक है, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। अगर केंद्र के दोनों ओर एक जैसी वस्तु रखी है तो कैसा हो जाएगा? औपचारिक संतुलन होगा, है ना। और केंद्र के दोनों ओर एक वस्तु अलग है, एक वस्तु अलग है, तो कैसा हो जाएगा? अनौपचारिक संतुलन हो जाएगा, है ना। यही तो पढ़ते हैं हम।
The process whereby nutrients are added to food to maintain or improve the quality of food. ये कराया हुआ है मैंने आप लोगों को कि किस तरीके से फूड की न्यूट्रिशनल क्वालिटी को इंक्रीज किया जा सकता है, सब कुछ कराया है। खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए, सुधार करने के लिए पोषक तत्व डालकर पोषण बनाने की प्रक्रिया आपके फोर्टिफिकेशन कहलाती है। क्या कहलाती है? फोर्टिफिकेशन। एनरिचमेंट, फोर्टिफिकेशन पढ़ा है ना आपने। Now the next is cephalocaudal sequence. बताइए डेवलपमेंट का, मस्तक अधोमुखी दिशा में विकास का क्रम क्या होता है? There are two direction of principle, ठीक है, क्या बोल रही हूँ, two direction of principal. Development की टू डायरेक्शंस है, डेवलपमेंट की टू डायरेक्शन है। One is cephalocaudal, second is proximodistal. Cephalocaudal जिसको आप मस्तक अधोमुखी कहते हैं, सिफाल मतलब सिर, तो सिर से पैर की ओर जो दिशा में डेवलपमेंट होता है इस दिशा को हम सिफालोकॉडल बोलते हैं। और जब आपके प्रॉक्सिमो मतलब जो आपके निकट से दूर एक्सट्रीमिटीज तक होता है, सेंटर टू पेरीफेरी होता है, है ना, उसको हम प्रॉक्सिमोडिस्टल बोलते हैं। यहाँ पर हमारा हो जाएगा हेड टू फीट आंसर हो जाएगा, सिफेलोकॉडल हमसे पूछा है। There are two development direction बोल सकते हैं, विकास की दिशाएँ दो हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, <clears throat> पेट्रोल एंड ईथर आर क्या है? पेट्रोल और ईथर क्या है? ग्रीस, चिकनाई अवशोषक हैं, विलायक हैं, क्या है? आप कब यूज करते हैं पेट्रोल और ईथर का? तो उसमें करते हैं ना, ड्राई क्लीनिंग में पेट्रोल वगैरह का यूज किया जाता है, तो सही है ये ऑप्शन, ठीक है। Now the next is question number 90, पोलियोग्रस्त बालक को शारीरिक रूप से विकलांगता की कौन सी श्रेणी में रखेंगे आप? यहाँ देखिए ऑप्शंस देख लीजिए। पोलियोग्रस्त बालक है, वो सेंसरी डिसेबल्ड है, वो मल्टीपल डिसेबल्ड है, वो मोटर डिसेबल्ड है, कैसा डिसेबल्ड है? जिस बच्चों को पोलियो हो गया होगा, आपने देखा होगा, उनको चलने फिरने में दिक्कत होती है, मोटर डिसेबिलिटी आ जाती है उन बच्चों में, ठीक है, वो मेंटली डिसेबल्ड नहीं होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, hydrogen peroxide, potassium permanganate and sodium hypochlorite क्या है? विरंजक हैं, चिकनाई अवशोषक हैं, चिकनाई विलायक हैं, या निम्नलिखित में से कोई भी नहीं है। ब्लीचिंग एजेंट है, ग्रीस एब्जॉर्बेंट है, ग्रीस सॉल्वेंट है, none of the above. Hydrogen peroxide that is universal bleach, sodium hypochlorite that is javel water, they are bleaching agent, ये विरंजक हैं। हाइड्रोजन परऑक्साइड यूनिवर्सल ब्लीच है जो कि आपके वूल के लिए सबसे बेस्ट होता है, सबसे बेस्ट माना जाता है। And javel water is use for cotton and linen, जिसको आप सोडियम हाइपोक्लोराइड बोलते हैं, ठीक है। ये सब क्या है? विरंजक है, ब्लीचेस है। Which of the following is not a fancy weave? बताइए, बस एक यही चैप्टर मेरे हाथ से पढ़ाने को रह गया, मैं ये भी पढ़ा दूँगी। फैंसी वीव नहीं है तो वीव आपके दो प्रकार की होती हैं, प्लेन वीव होती है और फैंसी वीव होती है। प्लेन में आपके प्लेन आती है, बास्केट आती है, ट्विल आती है, है ना, और कौन कौन सी आती है, रिब आती है, साटिन सटीन आती है, और बाकी सब फैंसी में आती हैं। तो रिब जो है वो आपके फैंसी वीव नहीं है, जबकि लीनो भी है, डॉबी भी है, जैकार्ड भी है। मैंने पढ़ाया हुआ है इसके बारे में, आपको इमेजेस दिखाई हैं जैकार्ड लूम की और डॉबी लूम की, सब बात करी हुई है। नेक्स्ट देखिए 93, which of the following is a water soluble vitamin. जल में घुल जाए, जल में घुल जाए डब्ल्यू वी सी, वाटर में, अ, ये हो गया, वाटर में कौन से घुलते हैं, जल में घुल जाए, वाटर में बी सी, तो विटामिन बी और सी जो है इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जल में घुलनशील है। Now the next is brightness और dullness of a colour is known as. Brightness and dullness, रंग का चमकीलापन और धुंधलापन क्या कहलाता है? Brightness and dullness of colour is known as chroma, intensity जिसको बोलते हैं, तीव्रता, ठीक है। क्रोमा और इंटेंसिटी दोनों एक ही चीज है। डार्कनेस एंड लाइटनेस होता है वैल्यू स्टूडेंट, बच्चे बहुत यहाँ पर गलती करते हैं और आप लोग ये चीज ध्यान रखना। Darkness and lightness of colour is known as value. रंग का गहरापन और हल्कापन उसका मूल्य कहलाता है कि कौन सा रंग कितना गहरा है, कौन सा रंग कितना हल्का है। लेकिन अगर हम ब्राइटनेस और डलनेस की बात करते हैं ना, चमकीलापन और धुंधलापन की बात करते हैं, दैट इज इंटेंसिटी, क्रोमा जिसे आप बोलते हैं। There are three dimensions of colour, hue, chroma and, uh, value. Chroma is also known as intensity, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। क्रोमा को इंटेंसिटी भी बोलते हैं, तीव्रता भी बोलते हैं। Now the next is complete control over related variable is research का क्वेश्चन है, छोड़ो आगे चलो। A suggested answer to a problem in research is, ये मुझे पता है। अनुसंधान में समस्या के प्रस्तावित उत्तर को क्या कहेंगे बताइए। Variable hypothesis, planning, research design, इसको निल हाइपोथेसिस बोलते हैं, ठीक है। हाइपोथेसिस इसको बोलते हैं हाइपोथेसिस, निल नल हाइपोथेसिस के बारे में आपने पढ़ा होगा, वही है ये। Suggested answer to a problem in research is, अनुसंधान में समस्या के प्रस्तावित उत्तर को हाइपोथेसिस बोलते हैं, परिकल्पना बोलते हैं, ठीक है। प्राकल्पना लिखा है, इसे परिकल्पना भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा देखने में दिक्कत होगी मुझे पता है, थोड़ा सा ये ब्लर हो गया है, बट मैं बता देती हूँ, मैं बोल देती हूँ, ठीक है। रिदम इज रिलेटेड टू, लय संबंधित है, लय किससे संबंधित है बताइए। Centre of attraction, balance, movement of eyes, तो आपकी आँखों की गति से लय संबंधित है। जैसे ये, जैसे ये क्या है, ये आपके लय है। जैसे ये, ये आपके क्या है, ये आपके लय है। तो लय क्या है, आँखों की गति से संबंधित है। ये तो क्वेश्चन पता नहीं कितना सबका फेवरेट बना हुआ है। Mercerisation, mercerisation treatment is done on, कैसे भी पूछ रहे हैं इस क्वेश्चन को, कैसे भी। मर्सराइजेशन परिसज्जा किसके ऊपर की जाती है, नहीं दिख रहा है तो ऐसे बता दो, मेरा क्वेश्चन सुन के तो बता दो। मर्सराइजेशन की प्रक्रिया किसके ऊपर की जाती है, सूती, ऊनी, रेशमी, नायलॉन, किस पे की जाती है मर्सराइजेशन?
सूती वस्त्रों पे किया जाता है। किस पे किया जाता है? सूती वस्त्रों पर, कॉटन फैब्रिक के ऊपर मर्सराइजेशन किया जाता है, ठीक है। ये दो तीन क्वेश्चन ही है बच्चों, नहीं दिखाई दे रहे होंगे आपको अच्छे से। Concept, concept of reinforcement in learning was introduced by, भाई अधिगम में पुनर्वलन की संकल्प, संकल्पना की बात कौन करते हैं? रीइंफोर्समेंट की बात आपके स्किनर करते हैं। कौन करते हैं? स्किनर जी करते हैं रीइंफोर्समेंट, पुनर्वलन की बात। आज की वीडियो का अंतिम question, question number 100, transmission of physical and mental traits for parents to offspring is, माता पिता के शारीरिक और मानसिक गुणों का अपनी संतान में हस्तांतरण क्या कहलाता है? बताइए, कैसे आपके अंदर आपके माँ पिता के गुण आए हैं? जीन्स के थ्रू आए हैं, हेरिडिटी वंशानुक्रम के थ्रू आए हैं। वंशानुक्रम और वातावरण का एक जीवन एक व्यक्ति के ऊपर पूरा प्रभाव पड़ता है, दोनों का बराबर प्रभाव पड़ता है। आप ये नहीं कह सकते कि वंशानुक्रम का ज़्यादा है वातावरण का कम है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा आपके वंशानुक्रम, ठीक है, क्योंकि शारीरिक और मानसिक गुणों का अपनी, अ, संतान में हस्तांतरण पूछा है तो वो वंशानुक्रम हो जाएगा। हमारे माँ, हमारे बाल लंबे हैं, हमारी आंखों का रंग नीला है, हमारी कदकाठी लंबी है, हमारी बुद्धि बहुत अच्छी है, मतलब हमारे पापा पढ़ने में बहुत अच्छे थे, बाबा पढ़ने में बहुत अच्छे थे, हम भी पढ़ने में बहुत अच्छे हैं। तो ये जो, अ, क्वालिटीज़ हैं ये जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है, हेरिडिटी से संबंधित हैं। चलिए आज का जो सेशन है ये यहीं ख़त्म होता है स्टूडेंट्स। ये इतने ही क्वेश्चन थे जो कि आपके Home Science वाले थे, ठीक है। पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी, क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। एक स्टूडेंट्स है, उसका नाम, स्टूडेंट है, उसका नाम याद नहीं आ रहा, उसने मुझसे बोला था मैम मेरे पास डी ट्रिपल एस बी का सिलेबस है तो प्लीज़ हमें वो दे दीजिए। मैंने अपना नंबर आपके साथ शेयर कर दिया है और वो सिलेबस मुझे दे दीजिए आप, मैं सब बच्चों में शेयर कर दूंगी अगर आपके पास सिलेबस है तो। बहुत बहुत आपका thank you अगर आप सिलेबस शेयर कर दोगे तो। और दूसरी चीज़, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। डी ट्रिपल एस बी के बच्चों के लिए भी ये क्वेश्चंस इक्वली इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग कर लेना। फिर कहो डी ट्रिपल एस बी का नहीं करा रही, डी ट्रिपल एस बी का नहीं करा रही, पेपर सॉल्व कर रही थी, तबीयत खराब हो गई इसलिए नहीं करा पाई हूँ। कल या परसों में डी ट्रिपल एस बी भी करा दूंगी। Thank you so much बच्चों, बाय बाय। और हाँ, एक बहुत ज़रूरी बात, बात ये है कि प्लीज़ आप लोग सब लोग जो भी मेरे पुराने टेलीग्राम चैनल पर जुड़े हुए हैं वो नए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए Home Science प्लैनेट से। और वहाँ पर बहुत अमेजिंग पोल बना बना के डाल रहे हो आप लोग, मतलब मज़ा आ रहा है करने में। मैं खुद मतलब बहुत ज़्यादा देख के वो जाती हूँ कि वाह, what and what a question, मतलब क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं बच्चे।
अपनी समझ से, अपनी स्टडीज से, अपनी डिटेल्ड स्टडी से आप लोग क्वेश्चन पूछ रहे हो, ये बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। मतलब बेसिक क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चंस का पैटर्न ही अलग कर रखा है बच्चों ने, तो जो कि बहुत अमेजिंग है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और आप लोग इसी तरीके से हमें सहयोग देते रहिए। देखिए इससे केवल हमें फ़ायदा नहीं हो रहा है, हमें मतलब मुझे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, फ़ायदा आप लोगों को भी हो रहा है। जब आप सब मिलके काम कर रहे हो, आपके फ्रेंड्स सब मिलके काम कर रहे हो, तो यूनिटी आप में डेवलप हो रही है। दूसरी चीज़, आप लोगों को ही नई चीज़ें जानने को मिल रही हैं, है ना। कोई क्वेश्चन किसी को नॉलेज किसी सब्जेक्ट की ज़्यादा होती है, मैंने हमेशा ये चीज़ बोली है, किसी को होम मैनेजमेंट बहुत अच्छे से आता है, किसी को फूड्स बहुत अच्छे से आता है, कोई सब कुछ नहीं जान सकता क्योंकि कोई भगवान नहीं है, ठीक है। तो जिसको भी जिस फील्ड में नॉलेज ज़्यादा अच्छी है वो उसके क्वेश्चंस उतने ही बेहतर लेकर के आ रहा है। ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है। अभी पाँच छः दिन ही हुए हैं आई थिंक उस ग्रुप को बनाए हुए पाँच सौ बच्चे कंप्लीट होने जा रहे हैं। तो जो भी ऐड होना चाहते हैं वो ऐड हो सकते हैं उस पर और अपना सहयोग दे सकते हैं। सबके लिए पोल ओपन रहता है सुबह दस बजे से शाम के सात, साढ़े सात या कभी कभी आठ भी बज जाते हैं। आप लोग उसमें अपना सहयोग जरूर दीजिए। Thank you so much, बहुत बातें हो गई, चलो बाय बाय, अपना ध्यान रखेंगे सभी बच्चे। Bye students.